तो देखो यार, अब जब बारिश का मौसम हो, कुछ हेल्दी स्नैक ही खाने का मन हो तो हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हेल्दी सा ये नायलॉन वाला जो है ढोकला। यहाँ पर आप देख सकते हो कितना सही है। मतलब लंबे लंबे कड़े पत्ते की डंडी तक मेरे हाथ में आ गई है, इतना शानदार बना है एकदम बाजारी तरीके से। और यहाँ पे आप तो सबसे पहले इस ढोकले को बनाने के लिए इंग्रेडिएंट्स इकट्ठे करके रख लो। एक कप बेसन लो, उसके अंदर एक चम्मच नमक डाल रही हूँ, आधा चम्मच शक्कर डाल रही हूँ, एक चौथाई चम्मच के करीब ही हल्दी डाल रही हूँ। और यहाँ पे ना ये सब चीज़ें हमने बेसन के अंदर डाल देनी है। एकदम बिंदास होके बनाना, कुछ भी गड़बड़ होने का चांस ही नहीं है। सॉफ्ट बनेगा, Spongy बनेगा और टेस्टी भी बनेगा और हेल्दी तो होता ही है क्योंकि बेसन इज़ इक्वल्स टू चना की दाल यार। फिर उसके बाद इसके अंदर डाल देंगे एक कप बेसन था तो दो कप के करीब पानी और इसका हम लंप फ्री बैटर यानी कि इसके अंदर गुठलियाँ नहीं बननी चाहिए, वैसे इसका बैटर बना देंगे। तो यहाँ पे देखो अच्छे तरीके से मिक्स करते जाओ और पानी डालते जाओ। ये हमारा लंप फ्री बैटर बन के बिल्कुल रेडी हो जाएगा। और एक बार जब बैटर रेडी हो जाएगा तो इसके अंदर हम डाल देंगे एक पैकेट के करीब इनो। आप चाहो तो इनो अवॉइड करके बेकिंग सोडा यानी मीठा सोडा भी ऐड कर सकते हो, लेकिन हम इसमें इनो डाल रहे हैं, वो बहुत ही जल्दी इसको फुला भी देगा और बहुत टेस्टी सा हमारा बैटर भी बना देगा। तो यहाँ पे सब कुछ रेडी है, इनो का पैकेट लीजिए और डाल दीजिए। अब इसे फटाफट से मिक्स कर लीजिए क्योंकि इनो वर्क करता है सिक्स सेकेंड्स में ही, तो सिक्स सेकेंड्स में ही आपका जो ये बैटर है वो फूल के एकदम डबल हो जाने वाला है। तो अच्छे से विस्क करते जाओ और बैटर को एकदम अच्छा फुला लो। एक बार आपका बैटर देखो ये ऐसे फूलने लग जाए तो उसके बाद तुरंत से ना एक कोई प्लेट ले लो या ढोकला बनाने की प्लेट ले लो, उसके अंदर थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर लो। तो यहाँ पे ये देखो अच्छा बैटर फूल गया है। थोड़ा सा ऑयल अब एक प्लेट में थोड़ा चिकना करके ग्रीस कर लेना है और फिर उसके बाद ये बैटर गया हमारी प्लेट के अंदर। अब देखो देसी जुगाड़ वाला स्टीमर है मेरे पास तो वही बताती हूँ। तो एक कढ़ाई लो, पानी डालो, कटोरी को उल्टा रखो और उसके ऊपर ये प्लेट रख दो। अब इसे फिर से कवर कर दो बड़ी सी प्लेट के साथ और पंद्रह मिनट स्टीम करो। स्टीम करने के बाद ये ईजिली निकल जाएगा और निकलने के बाद ये देखो आप इसे जब प्रेस करोगे तो हमारा कितना अच्छा जालीदार वाला हमारा मस्त सा खमन ढोकला रेडी हो जाएगा। अब बस इसके टेम्पर कर देते हैं। एक चम्मच के करीब तेल में थोड़ी सी राई डालेंगे, राई तड़कने देंगे। राई तड़क जाएगी तो थोड़ा कड़ी पत्ता डाल देंगे। कड़ी पत्ते को भी अच्छे तरीके से हम लोग तड़का लेंगे और कड़ी पत्ते के साथ ही मैं इसके अंदर डाल दूंगी बहुत ही अच्छी चीज़ जो कि है हरा मिर्चा। अब कड़ी पत्ता ना मैं देखो यहाँ पे डंडियों के साथ ही डाल रही हूँ क्योंकि बाज़ार में जो अब हम खाते हैं ना वहाँ पे डंडियों के साथ ही डलता है। आप चाहे तो रिमूव भी कर सकते हो डंडी। अब अच्छे से इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक यानी कि वन फोर टी स्पून के करीब कि बस मिर्ची जो है वो अच्छे से सीजन हो जाए। एक चम्मच के करीब इसमें जाएगी शुगर और साथ साथ में इसमें जाएगा पानी। पानी प्लेन नहीं जाएगा, थोड़ा सा नींबू होगा यानी खटास वाला पानी होगा वो। तो एक नींबू दो बड़े चम्मच पानी के अंदर आपको जो है निचोड़ लेना है और अच्छे तरीके से वो पानी इसके अंदर ऐड कर देंगे।
एक बार जब हम इस तड़के के अंदर पानी डाल देंगे तो फिर हमने कर देना है गैस को बंद। अच्छा सा पानी हमारा जब ये रेडर हो जाएगा, हमारा टेम्परिंग रेडी हो जाएगी, गैस को बंद करेंगे और हमारे जो नायलॉन ढोकला मस्त सा खमन बना है उसके ऊपर जाके ये टेम्परिंग हमने डाल देनी है। अच्छे तरीके से डालेंगे एकदम मस्त से और फिर इसे रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। अगर आपको ठंडा पसंद है तो अंदर दस मिनट छोड़ दीजिए फ्रिज में, अदरवाइज़ आप गर्मा गर्म एंजॉय कीजिए यार, खाओ पियो मज़े करो। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। सब्सक्राइब करने के लिए नीचे सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करना है और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, शेयर करना है फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ और नीचे कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए कि ये वीडियो आपको कैसी लगी और फ्यूचर में आप कैसी वीडियोस देखना चाहते हैं, स्नैक की वीडियो देखना चाहते हैं या कोई सब्ज़ी की वीडियो देखना चाहते हैं। और साथ ही साथ बहुत बहुत शुक्रिया मेरे मटर पनीर की वीडियो को बहुत सारा प्यार देने के लिए। अभी तक जिन लोगों ने नहीं देखी है फटाफट चैनल सब्सक्राइब करो।